हलो नमस्कार और वेलकम टू स्टेडी गलोज माई डियर फ्रेंड्स मैं हूँ प्रशांत मावानी आइ होप यू ओल आडोई गोड़ दोस्तो यूएसे ने यूएसे की मिलिटरी ने इराक और सीरिया में इरानियन मिलिटन्स जो है उन पर स्ट्राइक्स करना स्टार्ट कर द उयसे का इन स्ट्राइक्स को लेकर क्या कहना है आने वाले भाषिश में चीजे जो है वो किस दिशा में जा सकती है फिर एरान जो है उनका क्या कहना है एरान जो है वो भी चुब थोड़ी बैठेगा तो ये एक थरो एनालिसे होने वाला है जिए पॉलिटिक्स के में ये जो युद्ध चल रहा है तो कैसे ये दीरे दीरे अलग अलग खेत्रों में फैलने लगा है कैसे USA और ज्यादा involved होता जा रहा है ये सारी चीजों के बारे में आज हम analysis करने वाले हैं मैंने कोर्स डिजाइन किया है इसका नाम है Limitless Leadership ये कोर्स आप Study Glows के mobile app से access कर पाएंगे इसके साथ जुड़ी हुई सारी details आपको Study Glows के mobile app पर मिल जाएगी तो अगर आपके phone में Study Glows का mobile app नहीं है तो आज ही अभी इसको download कीजिए and go through this course और इसके साथ let me tell you दूसरे भी बहुत सारे interesting courses जो है वो Study Glows के mobile app पर available है इसके साथ dear friends ये चार social media handles है जिनके माधियम से आप मेरे साथ connect कर सकते हैं we can connect with each other of course और ये मेरी channel है Curiously Education YouTube channel है इसको भी subscribe करना ना बुलें तो let's talk about the action right तो जैसे मैंने आपको starting में बताया है कि locations जो है वो धियान में रखिएगा right जो air strike है वो USA की है लेकिन USA ने इरान जो है इरान की territory में attack नहीं किया है सिरिया और इराक में जो इरान force इरानियन forces है इरान के दोरा वे सारे terrorist organizations जो milisias है इनको जो support किया जाता है तो इनके जो locations है इस पर USA ने air strikes conduct की है अब प्रशन ये उड़ता है कि USA ऐसा क्यों कर रहा है the answer is दोस्तो अभी कुछ समय पहले की बात है USA के जो bases है उन पर attack हुआ और इस attack में तीन American soldiers जो हैं वो शहीद हो गए तीन American soldiers जो हैं उन्होंने अपना supreme sacrifice दिया and this is the reason के अब USA जो है वो बहुत ज्यादा आग बबुला हो चुका है USA is very angry अब USA जो है वो यहाँ पर चुप नहीं बैठेगा वैसे भी USA जो है वो चुप नहीं बैठता है लेकिन अब तीन soldiers तीन American soldiers की मौत हो गई तो अब USA जो है वो strikes start कर चुका है दड़ा दड़ strikes conduct की है 28th January की बात है Jordan जो देश है न तो Jordan में USA का जो base है वहाँ पर यह attack हुआ था इसमें बहुत सारे USA के soldiers जो है वो घायल हुए और तीन soldiers जो है उनकी बृत्ति हो गई दोस्तों यह तीनों soldiers जो है इनका जो पार्थिव शरीर है वो भी USA तक पहुँच गया है और USA के जो first lady है जो बाइडन के जो missis है वो भी यह तीन soldiers के पार्थिव शरीर को receive करने के लिए airport भी गया थे तो you can understand के जो president है उनकी जो wife है first lady जो है वो आपके soldiers है उनको receive करने के लिए airport तक जाते हैं तो you can understand के USA का जो top management है top leadership है वो इस चीज़ को कितना seriously consider कर रही है right it is not a light matter ऐसी छोटी मोटी बात नहीं है और जो बाइडन साब जो है उनकी मुलाकाद जो है यह soldiers के परिवार के जनों के साथ भी हुई है तो you can understand के USA अपने soldiers को कितना ज्यादा importance देता है और इसे के साथ-साथ इस प्रकार की जब भी कोई दुरगटना होती है तो इसको top level तक register किया जाता है USA के जो basis हैं वो अलग-अलग जगाओ अपर हैं जैसे के एराक में अलग-अलग locations पर उनके basis हैं सीरिया में अलग-अलग locations पर उनके basis हैं अगर आपको नहीं पता है तो लेट में चाली हूँ कि 7th October जब से इसराइल और हमास के बीच में युद्ध की शुरुआत हुई है तब से लेकर आज तक 160 टाइमस 160 टाइमस से ज्यादा इराक और सिरिया में जो USA के basis हैं उन पर एटेक्स हुए हैं लेकिन अभी तक ये एटेक्स में किसे भी USA के सोल्जर्स की मृत्यों नहीं हुई थी लेकिन पिछले हफ़ते तीन USA के सोल्जर्स जो हैं उनका देदन हुआ तो USA इस वेरी वेरी एंगरी अब USA इसने एर स्ट्राइक्स कंड़क्ट करना स्टार्ट कर दी है बी वन बॉमर जिनको आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं राइटेक्स बहुत ही केपेबल एरक्राफ्ट है इसका इस्तेमाल भी किया और 85 टार्गेट्स जो हैं उन पर एटेक्स किया है इसमें से तीन लोकेशन जो हैं ये इराक में हैं और चार लोकेशन जो हैं ये सिरिया में है तो यू केन अंडिस्टेंड कि ये कोई छोटी बात नहीं है बहुत ही कोडिनेटिट तरीके से USA ने अलग-अलग साथ लोकेशन पर 85 टार्गेट्स जो हैं उन पर स्ट्राइक की है और ये जो टार्गेट्स हैं इसमें इसलामिक रिवलिशनरी गार्ड कॉर की जो कुद्स फॉर्स है कुद्स फॉर्स जो है इसका में काम क्या है जो इरान के ये जो मिलिटन्स है न तो इनके ओवर्सीज के ऑपरेशन्स foreign operations जो होते हैं ये kids force के दोरा देखे जाते हैं तो ये kids force और दूसरी जो इरान के दोरा supported militant groups हैं इनके command और control facilities इनके जो supply depots हैं जहां पर rockets, missiles, drone रखे जाते हैं ये सारी चीजों पर USA ने attack किया है USA के officials ने ये भी कहा कि ये जो strike है ना वो लगबग लगबग 30 मिनिट तक आदे घंटे तक चलती रही और इराक की जो सरकार हैं उसको पहले से ही USA की सरकार ने inform कर दिया था कि हम इस प्रकार की strikes जो हैं वो आपकी territory में conduct करने वाले हैं रही बात जो बाइडन साब की तो white house से ये बात पता चली है कि जो बाइडन साब ने यानि कि USA के ब्रेजिडन जो हैं उन्होंने ये ते कर लिया है कि अब बहुत ही calibrated तरीके से USA जो हैं वो सारे militants जो हैं उनकी क्षंता उनकी जो ability हैं उनको खत्म कर देगा और बाइडन साब ने ये statement दिया है कि our response began today आज से हमारा जो response है उसकी शिरुवात हो चुकी है it will continue at times and place of our choosing हम बार बार जब भी हमें ठीक लगेगा जब भी necessary होगी तो हम इस प्रकार की strikes जो हैं वो conduct करते रहेंगे रही बात तो USA के overall stand की तो इसके बारे में हमें पता चलता है from John Kirby John Kirby जो है ये National Security Council जो USA का जो जैसे हमारे देश में National Security Agency है वैसे National Security Council जो है तो उनके spokesperson उन्होंने ये कहा है कि आने वाले दिनों में अगर requirement रही तो और इस प्रकार की strikes जो है वो USA conduct कर सकता है ये जो strikes conduct हुई उसमें मैंने specifically बताया ना कि Iranian territories जो हैं उन पर attack नहीं किया है और ये बहुत ही smart तरीके से USA ने यहाँ पर एक operation conduct किया है देखिए अगर starting से ही Iran की territory में attacks करना start कर देते तो ये जो conflict है वो हद के बाहर जा सकता था राइट इरान और USA के बीच में direct confrontation हो सकता था लेकिन USA ने बहुत ही smartly क्या किया इराक और सिरिया में जो Iranian militants हैं उनके जो assets हैं उन पर ही attack किया है तो एक प्रकार से चीजों को अपने control में भी रखा है दूसरी angles है इरान को भी एक strong warning दे दी है कि देखिए अगर आप misbehave करेंगे अगर आप हम पर attack करेंगे आपने 7th October 2023 से लेकर आज तक 160 टाइम से ज्यादा हमारे पर attack किये हैं और हमने भी time to time आपको जवाब दी हैं लेकिन अब हमारे soldiers की मृत्य हुई है अब अगर आपने attacks continue की है तो फिर USA का full worth जो है full force में USA जो है अपको destroy कर देगा रही बात कुछ की जैसे मैं आपको बताया कि जो IRGC है तो उनके foreign operations को देखने का काम ये kids force करती है और अब दोस्तो चिंता का विशय जो है वो ये है कि क्योंकि USA ने attack करना start कर दिया है तो हो सकता है कि ये conflict जो है वो और ज्यादा escalate हो सकता है दूसरे क्षेत्रों में भी ये फैल सकता है already जो चिंता का विशय है वो यही है कि जब साइज इसराइल और हमास के विजमें युद की शिरुवात हुई है तब से अलग-अलग locations पर ये conflict जो है वो spread होते रहा है और Red Sea के बारे में भी हमने काफी सारे discussions की थी आपको याद होगा कि कैसे जो एक बहुत ही important commercial shipping route है तो उस पर अलग-अलग प्रकार की ships पर attacks जो है वो होते रहे है Secretary of the State Anthony Blinken साब जो है वो अब इस अक्षेत्र में जाने बाले हैं He is going to visit few countries here in West Asia और वहाँ पर वो जाने बाले हैं दो important चीज़ों को लेकर number one के एक तो seize fire हो जाए हमास और इसराइल के बीच में जो ये युद चल रहा है उसको seize fire का एक pause दिया जाए दूसरी जो चीज़ है ये दो important missions को लेकर ये दो important targets को लेकर एंटरी ब्लिंकन साब जो है वो अभी कुछ दिनों के अंदर ही West Asia जाने वाले हैं और उससे पहले इस प्रकार की strikes हो रही है तो ये थोड़ा एक चिंता का विशय तो definitely है ही दूसरी तरफ अगर हम इरान की बात करें तो इरान जो है वो एक ग्रूप चलाता है इसका नाम है Axis of Resistance तो ये एक प्रकार का आप समझ लीजिए एक ऐसा ग्रूप है जिसमें बहुत सारी organizations involved है और ये organizations जो है ये basically Axis of Resistance जो है ये anti-Israel और anti-USA militant group है और अलग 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 देशों में जो सीरिया लेबनन येमेन और या तक जो गाजा स्टिप में हमास हैं तो ये सारे अलग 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 groups को support provide करने का काम जो है वो इरान करता है ताकि वो इसराइल और USA के खिलाफ एक stand ले सके रही बात IRGC की तो उनके कमांडर ने ये का है कि हम USA के साथ युद्ध नहीं चाते हैं लेकिन हम युद्ध से डरते भी नहीं हैं और इरान के जो ambassador है United Nations में उन्होंने ये का है कि अगर किसी ने भी इरान की territory इरान के citizens या फिर इरान के hit को attack किया तो फिर इरान जो है वो एक मूँ तोड जवाब देगा ऐसा उनका कहना है ऐसा उनका official statement है तो अभी तक जो चीज़े चल रही है दोस्तों they are not that good to be honest right ये चीज़े जो है वो दिरे दिरे out of control होती जा रही है और इस प्रकर की चीज़ों में उपर जाएगी तो यहां पर भी ऐसा हो सकता है कि अगर इस प्रकार के छोटे छोटे issues जो है वो होते रहें फिर अचानक एक बहुत बड़ी strike हो जाएगी और इसके बाद युद की शुरुआत हो सकती है तो यह सबसे बड़ा चिंता का विशय सिर्फ यहां के देशों के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए एक जिंता का विशय है तो आज की discussion से आपको geopolitics के बारे में एक अच्छी समझ जो है वो डेवलोप होई होगी and that's basically everything in today's discussion dear friends, मेन राम है प्रशाथ मावने you're watching study close and do check out limitless leadership program it will help you a lot जीवन में challenges आते रहेंगे लेकिन challenges को maturely हिम्मत से handle करने की ख्षमता जो है उसको ही leadership कहते है how to do it? you will learn from this particular course course के साथ जड़ी हुई सारी details study close के mobile app पर अविलेबर है एक अच्छा discount भी चल रहा है जिसका फाइदा आप उठा सकते हैं and do check out curiously education as well I'll see you soon with some more interesting topics till then enjoy your studies God bless you all Jai Hind